नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे सभी को स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। मैं हूं आपके साथ स्मिता तिवारी। जैसे आप जानते हैं कि हमारे सनातन धर्म में अमावस्या और पूर्णिमा तिथि का विशेष महत्व होता है। पूर्णिमा तिथि के आते ही हिंदू मास का समापन हो जाता है। हर मास के पंद्रह दिन बाद अमावस्या तिथि आती है और हर एक अमावस्या तिथि का विशेष महत्व होता है। हिंदू धर्म में अमावस्या की तिथि पर पितरों की आत्म शांति, दान पुण्य और काल सर्प दोष निवारण के अलावा माँ दुर्गा की पूजा करने का भी विधान है। क्योंकि भाद्रपद माह भगवान श्री कृष्ण की भक्ति का महीना होता है। ऐसे ही भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की अमावस्या को भाद्रपद अमावस्या या bhado amavasya कहा जाता है। इसके साथ ही इस अमावस्या के दिन कुश एकत्र करने की परंपरा भी है। कहा जाता है कि धार्मिक कार्यों, श्राद्ध कर्म आदि में इस्तेमाल की जाने वाली घास यानी कुश यदि इस दिन एकत्रित की जाए तो वो पुण्य फलदायी होती है। इसी के कारण इसे कुशग्रहणी अमावस्या भी कहते हैं। इसके साथ ही इस दिन कुछ खास उपाय करके कुंडली से काल सर्प दोष के दुष्प्रभाव को भी कम किया जा सकता है और पितरों को प्रसन्न करने के लिए भी कई उपाय किए जा सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि अमावस्या की तिथि कब रहने वाली है, तिथि की शुरुआत कब होने वाली है और समापन कब होने वाला है, स्नान दान करने का समय कौन सा होने वाला है और अमावस्या तिथि का महत्व क्या होता है। साथ ही काल सर्प दोष को दूर करने के उपाय कौन से होंगे यह भी जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ओम नमः शिवाय जरूर लिख दीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम यह जानेंगे कि भाद्रपद अमावस्या 2023 में कब रहने वाली है। वैदिक पंचांग के अनुसार इस साल भाद्रपद अमावस्या की तिथि 14 सितंबर दिन गुरुवार को प्रातः चार बजकर अड़तालीस मिनट से लगेंगी और अमावस्या तिथि 15 सितंबर शुक्रवार को सुबह सात बजकर नौ मिनट तक रहेंगी। इस तरीके से यह शुरुआत होगी 14 सितंबर को और इसका जो समापन होगा वो होगा 15 सितंबर को। ऐसे में उदया तिथि के आधार पर भाद्रपद अमावस्या 14 सितंबर को रहेंगी। तो अब हम भाद्रपद अमावस्या पर स्नान और दान का जो मुहूर्त रहेगा वह जान लेते हैं। तो देखिए 14 सितंबर के दिन भाद्रपद अमावस्या पर स्नान और दान का जो ब्रह्मा मुहूर्त रहेगा वो इस तरीके से रहेगा। तब ब्रह्मा मुहूर्त की शुरुआत सुबह चार बजकर बत्तीस मिनट से तो सुबह पाँच बजकर उन्नीस मिनट तक रहेंगी। इसके बाद हम शुभ उत्तम मुहूर्त क्या रहेगा यह जान लेते हैं। तो इस शुभ उत्तम मुहूर्त की जो शुरुआत रहेंगी वो सुबह छह बजकर पाँच मिनट से तो सुबह सात बजकर अड़तीस मिनट के बीच में रहेंगी। तो इस तरीके से आप इन दोनों मुहूर्त के अंदर स्नान और दान कर सकते हैं। तो चलिए अब यह जानते हैं कि भाद्रपद अमावस्या का महत्व क्या होता है। हर माह में आने वाली अमावस्या की तिथि का विशेष ही महत्व होता है। भाद्रपद अमावस्या के दिन धार्मिक कार्यों के लिए कुशा एकत्रित की जाती है।
इसलिए इसे कुशग्रहणी अमावस्या कहा जाता है। वहीं पौराणिक ग्रंथों में इसे कुश उत्पाटनी अमावस्या भी कहा जाता है। यदि भाद्रपद अमावस्या सोमवार के दिन हो तो इस कुशा का उपयोग 12 सालों तक किया जा सकता है और इसके साथ ही भाद्रपद अमावस्या को पिथौरा अमावस्या भी कहा जाता है, इसलिए इस दिन देवी दुर्गा की पूजा भी की जाती है। इस संदर्भ में पौराणिक मान्यता है कि इस दिन माता पार्वती ने इंद्राणी को इस व्रत का महत्व बताया था। विवाहित स्त्रियों द्वारा संतान प्राप्ति एवं अपनी संतान के कुशल मंगल के लिए उपवास किया जाता है और देवी दुर्गा की पूजा भी की जाती है। तो इस तरीके से भाद्रपद अमावस्या का महत्व होता है। तो चलिए अब यह जानते हैं कि काल सर्प दोष से निजात पाने के लिए हमें भाद्रपद अमावस्या को कौन से उपाय करने चाहिए। तो देखिए, ज्योतिष शास्त्र में ऐसा बताया गया है, अगर किसी जातक की कुंडली में काल सर्प दोष होता है तो उसके जीवन में कोई ना कोई समस्या बनी रहती है। इसे अशुभ दोषों में से एक माना जाता है। कुंडली में जब राहु और केतु एक घर में प्रवेश कर जाए और उनके एकदम बीच में अन्य ग्रह बैठे हो तो काल सर्प दोष बनता है। काल सर्प दोष से निजात पाने के लिए भाद्रपद अमावस्या को कुछ उपाय कर सकते हैं। इस दिन आपको शिवजी और नाग देवता की पूजा करनी चाहिए। तो काल सर्प दोष को दूर करने के चार उपाय मैं बताने जा रही हूँ। तो पहला उपाय है, भाद्रपद अमावस्या के दिन शिवजी की विधिवत पूजा करें। शिवलिंग में जल और गंगाजल चढ़ाने के साथ महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करें। तो दूसरा उपाय है, शिवलिंग में गाय के दूध में थोड़ा सा गंगाजल मिलाकर अर्पित करें। इसके साथ ही शिवजी से इस दोष को निजात पाने के लिए प्रार्थना करें। तो तीसरा उपाय जानते हैं, काल सर्प दोष से निजात पाने के लिए भाद्रपद अमावस्या के दिन व्रत रखने से विशेष लाभ मिलेगा। इसके साथ ही नाग देवता की विधिवत पूजा भी करें। तो चौथा उपाय जानते हैं, भाद्रपद अमावस्या के दिन भगवान शिव को खीर, मिठाई या फिर फल का भोग लगाएं। इसके बाद इसे प्रसाद के रूप में बांट दें। ऐसा करने से काल सर्प दोष से निजात मिल सकता है। तो इस तरीके से आप भाद्रपद अमावस्या के दिन काल सर्प दोष को दूर करने के लिए यह चार उपाय कर सकते हो। तो आज के वीडियो में मैंने आपको आने वाली भाद्रपद अमावस्या की सारी जानकारी दे दी है। तो आज का वीडियो यही समाप्त होता है। तो वीडियो आपको थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल पे आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हमारे चैनल पे ऐसी वीडियो आती है तो इस वीडियो को अपने परिजनों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो मिलते हैं अगले ऐसे किसी और वीडियो में। ओम नमः शिवाय।